नकल में अब तक बिहार को आगे समझा जाता था लेकिन जारकन के धनवाद जिले के आरेसमोर कॉलेज में जो देखने को मिला वो भी कम हैरान करने वाला नहीं है यहाँ 11 क्लास के एक्जाम हो रहे हैं एक बेंच पर 5 स्टुडेंट्स बैटे हैं और परिक्षाद चल रही है चीटिंग करवाने का भी पूरा इंतजाम है किसी के पास भूक रखी है तो किसी के वैग में मुबाइल सभी बिना किसी की फरवाह किये अपना पेपर दे रहे हैं हैरानी की बात यह है कि एक्जाम दिला रहे टीचर इस बात से बेखबर है बिहार में नकल और फरजी टॉपर्स के मामले पर चड़ी बहस के बीज एकैडमिक करप्शन का ये ताजा मामला सामने आया है जारखन के राची से दैनिंग भासकर.कॉम की रिपोर्ट